नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्कमसिजन्स के बारे में जो लोगों के माइंड में कॉमन डाउट्स है उनको क्लियर करने के लिए। हम लोग बहुत कॉमनली अब stapler circumcision करते हैं और इसमें लोगों के माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं before they undergo a circumcision. बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या इसके बाद हमारी सेंसेशन चेंज हो जाएगी, तो यस, पहले कुछ दिनों में ये सेंसेशन चेंज हो जाती है, लेकिन धीरे धीरे जैसे आप टाइम जाएगा आपको इसकी आदत हो जाएगी और आप अपनी लाइफ नॉर्मल तरीके से वापस जीना शुरू कर देंगे। कुछ लोग पूछते हैं कि क्या इसके बाद बहुत फ्रीक्वेंटली इन्फेक्शन होगा, तो ऐसा नहीं है। Foreskin रिमूव करने के बाद foreskin में होने वाले इन्फेक्शन का रेट कम हो जाता है। लोग ये भी पूछते हैं कि क्या इसके बाद लिंग का साइज़ चेंज हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। Circumcision का साइज़ के साथ कोई भी लिंक नहीं है, ना वो कम होगा ना वो ज़्यादा होगा, वो जैसे है वैसा ही रहेगा। लोग ये भी पूछते हैं कि क्या इसके बाद आपको परहेज़ रखना पड़ेगा लाइफ लॉन्ग, तो ऐसा नहीं है। वंस ये वूंड हील हो जाते हैं then you can be as normal as before. Life long इसमें कोई भी परहेज़ रखने की ज़रूरत नहीं है। फिर एक क्वेश्चन है कि क्या इसमें मैरिड लाइफ में कोई फ़र्क पड़ेगा, तो ऐसा भी नहीं है। आप अपनी मैरिड लाइफ एज बिफोर व्यतीत कर सकते हैं, इसमें कोई लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट्स यूजुअली देखने में नहीं मिलते हैं। कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि इसके बाद कैंसर होने का रिस्क बढ़ जाता है, तो रादर ऐसा देखा गया है कि foreskin का कैंसर या Penis का कैंसर इसके बाद कम हो जाता है, बिकॉज इस एरिया में अच्छी सफाई रहती है और इनके कैंसर बढ़ने के बजाय चांसेस कम हो जाते हैं। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि बाद में इस एरिया पे फोर्स लगने से फिर से जख्म दोबारा हरा हो जाएगा, तो ऐसा भी नहीं है। एक बार जब ये एरिया हील कर जाता है तो उसके बाद यूजुअली इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। एक क्वेश्चन ये भी है कि stapler circumcision नॉर्मल प्रोसीजर से ज़्यादा कॉस्ट करती है, तो क्या इसका कोई एडवांटेज है? तो यस, डेफिनेटली इसका एक एडवांटेज है कि इसमें ब्लड लॉस कम रहता है, कटिंग बिल्कुल प्रॉपर स्मूथ आती है, बहुत फास्ट प्रोसीजर किया जाता है। क्लिप्स टाइटेनियम के होने की वजह से इसमें इन्फेक्शन के चांसेस भी कम रहते हैं। और फिर पेशेंट पूछते हैं कि हमें कितने दिन परहेज़ रखना पड़ेगा, ये कब तक ये stapler झड़ जाएंगे। यूजुअली विद इन टू वीक्स ये stapler झड़ने शुरू हो जाते हैं और तीन से चार हफ्ते के बाद जख्म जो है वो लगभग नॉर्मल हील कर जाता है। ये हीलिंग कुछ हद तक पेशेंट की एज पर और उसकी हेल्थ पर भी डिपेंड कर सकती है। सो डिफरेंट पेशेंट्स में इसका टाइम कुछ कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा एक से डेढ़ महीने तक ज़्यादातर घाव भर जाते हैं। क्या इस surgery के बाद इस एरिया को गीला कर सकते हैं? देन यस, आप सोप और वाटर के साथ इसे क्लीन कर कर ड्राई कर कर हम जो एक ऑइंटमेंट प्रिस्क्राइब करते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। पहले कुछ दिन आप इसके ऊपर एक गॉस के साथ ड्रेसिंग कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे आपको इसकी हैबिट बढ़ती जाएगी ये गॉस लगाने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। सो आई होप कि ये वीडियो देखकर आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होंगे और आप ये प्रोसीजर बिना डर के करवा पाएंगे। Thank you.